Hello friends, welcome back to my channel Srishti Creative Idea's hair and beauty tips. आज का वीडियो बहुत ही कमाल का है उन लोगों के लिए जो अपने बालों को लंबा करना चाहते हैं, लेकिन उनके बाल बहुत कुछ करने के बाद बढ़ते ही नहीं हैं। ज़्यादा से ज़्यादा देखो तो कान तक आ जाएंगे और उससे भी ज़्यादा देखो तो थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे, लेकिन बढ़ने का नाम नहीं लेते हैं। अगर बहुत ही ज़्यादा कुछ कर लिया, बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर ली तो बस कंधे तक आ जाते हैं, इससे बड़े तो होते ही नहीं हैं। तो उनके लिए आज का वीडियो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। चलिए पहले मैं आपको अपने बेबी हेयर दिखाती हूँ। Today I am forty year old, ठीक है। अगर मैं चालीस साल के होकर अपने इस टाइम पर नए हेयर दिखा रही हूँ आपको, ये देखो कितने सारे मेरे फ्रंट में इस तरह के बेबी हेयर हैं। तो अगर आप बच्चे हो, मतलब कि थर्टीन फोर्टीन एज के हो या फिर ट्वेंटी फाइव तक के हो या थर्टी तक के हो, तो आप क्यों नहीं अपने बाल बढ़ा सकते हो? हंड्रेड परसेंट बढ़ा सकते हो। हमारी रेमेडी वर्क करती है, अगर आप दिल से करोगे तो ज़रूर वर्क करेंगी। तो कैसे कैसे क्या क्या करना है आज के वीडियो में वही मैं आपको बताती हूँ। एक बार मेरे चैनल पर विजिट कीजिए, वहाँ पर जाकर आप देखोगे बहुत सारे आपको वीडियो मिल जाएंगे बालों की ग्रोथ के लिए, बालों को लंबा कैसे करना है, बालों को घना कैसे बनाना है, बालों को शाइनी कैसे बनाना है, यहाँ तक कि बालों को आप काला कैसे करोगे, प्री मैच्योर ग्रे हेयर की जो प्रॉब्लम होती है ना, वो भी हमारी रेमेडी से धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाती है। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं आज की रेमेडी। ये देखिए मैं अपनी बेटी के हेयर दिखा रही हूँ, इसकी लेंथ देख लीजिए और मुझे मेरी बेटी के हेयर काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। किस किस को अच्छे लग रहे हैं प्लीज़ कमेंट करके बताना। अभी इसके हेयर मुझे लगता है कि हिप तक पहुँच गए हैं, नहीं तो अगर आप दो साल पहले देखोगे तो इसके बॉय कट थे, ठीक है। जो रेमेडी मैं अपने हेयर पर अप्लाई करती हूँ वही रेमेडी इसके हेयर पर भी अप्लाई कर देती हूँ, डाई वगैरह को छोड़कर। डाई वगैरह सिर्फ मैं अपने हेयर पर अप्लाई करती हूँ। तो चलिए रेमेडी बनाना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही सिंपल सी एंड ईजी वे में बनकर रेडी हो जाएगी। आधा चम्मच के करीब यहाँ पर मैंने ले लिया है मेथी दाना। मेथी दाने को आप डिफरेंट तरीके से यूज़ करो क्योंकि आपके हेयर के लिए, आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है, बहुत सारे विटामिन्स होते हैं। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो है हमारा वो है रोज़मेरी लीव्स। ड्राई लीव्स है, मार्केट में इजीली अवेलेबल है। अगर आपको नहीं मिल रहे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है अमेज़ॉन का भी, तो आप वहां जाकर देख सकते हो, आपको आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये पूरा का पूरा पैकेट लेकर रख लो क्योंकि आने वाले टाइम में बहुत सारी मैं रेमेडी शेयर करूँगी जिसमें आपको इसकी ज़रूरत पड़ने वाली है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। एक बड़ा चम्मच, जो घर में दो तरह के चम्मच होते हैं ना, एक छोटे वाला एक बड़े वाला, तो ये एक बड़े वाला चम्मच मैंने लिया है। अगर आप कम दिन के लिए बना रहे हो, जैसे कि इसको यूज़ करेगी, मैं भी करूँगी और मेरी बेटी भी यूज़ करेगी, तो कम से कम इसे दो दिन तक यूज़ करेंगे। अगर आप अपने लिए बना रहे हो तो एक छोटी चम्मच भी ले सकते हो, और अगर आप इसको बनाकर स्टोर करना चाहते हो तो डबल ट्रिपल कर सकते हो, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और यहाँ तक कि ये ख़राब भी होने वाला नहीं है। एक गिलास के करीब मैंने आप पानी डाल लेना, मैंने इसमें आधा गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। और अगर क्वांटिटी आप डबल ट्रिपल करते हो तो पानी भी उसी हिसाब से ऊपर नीचे कर सकते हो, ठीक है।
अब गैस पर रखकर इसको अच्छे तरीके से बॉईल कर लेंगे। जितना ये पानी है ना उसको अच्छी तरीके से हम बॉईल करेंगे ताकि दोनों चीज़ जो हमने इसमें डाली है उसकी सारी गुडनेस जो है वो इस वाटर में आ जाए। जब वो इस वाटर में आ जाएंगे और इस वाटर का यूज़ हम करेंगे तो वाह कमाल हो जाएगा। और अगर आप इस रेमेडी को लगातार करो, एक हफ्ते तक करो, आपको इसका रिजल्ट जो है वो खुद ही मिलेगा। रोज़ लगाओ, दिन में दो बार लगाओ, ज़्यादा बनाकर रखो, यूज़ करके देखो, रिजल्ट ना मिले ना तो आके चैनल पर बोलना हमें रिजल्ट नहीं मिला। रोज़ लगाना है, शैम्पू वैम्पू मत करना, बाल वॉश मत करना। तीन से चार दिन के बाद आप अपने बाल वॉश कर सकते हो अगर डेली लगा रहे हो तो। इसे मैं इसे दिन में दो बार लगाऊंगी, कम से कम दो दिन तक मैं और मेरी बेटी इसको यूज़ करने वाले हैं। अच्छी तरीके से मैंने इसको पका लिया है। गैस की फ्लेम मैंने लो रखी थी, ज़्यादा हाई करने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो इसकी गुडनेस जो है आप सबको पता ही है वो उड़ जाएगी। ठीक है, गैस की फ्लेम लो रखना, धीरे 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 करके मैंने इसको अच्छी तरीके से पका लिया है। जितनी भी गुडनेस है इन दोनों चीज़ों की वो इस वाटर में आ गई है। अब यहाँ पर मैं गैस कर दूंगी बंद और इसे नीचे उतार लेते हैं। नीचे उतारने के बाद आप देखोगे कलर तो इसका पहले ही चेंज हो गया है। अगर आप दूर से देखोगे ना, पहली नज़र में आपको ये ऐसा लगेगा जैसे कि जेल है और फ्लैक्स सीड का, लेकिन ये जेल नहीं है, ये हमने लिक्विड बनाया है, टोनर बनाया है जो आपके बालों के लिए बिल्कुल वरदान है, मैजिक टाइप का है। आपके बालों को दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की से बड़ा करेगा। ठीक है, ये कहावत है जो मैंने आपको अभी सुनाई है। अब देखिए मैंने ज़्यादा वेट नहीं किया, गरम-गरम ही मैंने इसको छान लिया और छानने के बाद मैं थोड़ा सा वेट करूँगी ताकि जो ठंडा हो जाए और उसके बाद हम बाकी चीज़ें इसमें ऐड करें। आप चाहो तो तुरंत भी कर सकते हो, लेकिन मुझे कुछ काम था जिसकी वजह से मैंने इसको थोड़ा छोड़ दिया पाँच सात मिनट के लिए और उसके बाद फिर आगे का प्रोसेस जो है वो मैंने स्टार्ट किया था। आप तुरंत भी कर सकते हो, तुरंत कर लोगे तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके एरिया में अभी थोड़ी ठंड है, जैसे कि मेरे एरिया में भी है, तो आप इसको हल्का सा गुनगुना करके भी लगा सकते हो, कॉटन की हेल्प से लगा सकते हो अपने बालों में। वॉश करने की ज़रूरत नहीं है, जैसा मैंने आपको बताया वैसे ही लगाना। तो चलिए अब ये ठंडा हो गया है, दो तीन चीज़ें इसमें और ऐड कर लेते हैं। ये लिया है मैंने जिंजर इसेंशियल ऑयल, मार्केट में इजीली अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, प्लीज़ एक बार डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लिया कीजिए। ये भी आपके बालों की ग्रोथ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। यहाँ पर मैंने डाली है छः से सात बूंदे, आप दो डालकर यूज़ करना स्टार्ट करना अगर फर्स्ट बार यूज़ कर रहे हो। विटामिन ई का कैप्सूल मैंने लिया है, आप देख सकते हो फोर हंड्रेड एम जी का है ये। मैं एक लूँगी क्योंकि मेरे और मेरी बेटी के हेयर थोड़े से ऑयली हैं। अगर आपके ड्राई है तो आप दो ले सकते हो। अच्छे से दबा कर मैंने इसके अंदर का सारा जल जो है वो बाहर निकाल लिया है। उसके बाद रोगन बादाम लिया है, आपके पास कोई भी बादाम ऑयल हो वो डालना। अगेन मैं थोड़ा सा कम डालूंगी क्योंकि मेरे हेयर ऑयली हैं। ठीक है, बहुत ज़रा सा मैंने लिया है, आधी चम्मच के करीब ही समझ लो। और इसको डालकर अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप इसको चाहो तो कॉटन की हेल्प से लगा सकते हो। मैंने इसमें एक चम्मच भर के एलोवेरा जेल भी डाला है। अगर आप इसको थोड़ा सा थिक बनाना चाहते हो कि मैं इसको टोनर की तरह नहीं यूज़ करने वाला या वाली, तो आप इसमें एलोवेरा की क्वांटिटी डबल ट्रिपल कर सकते हो। लेकिन मैं इसे टोनर की तरह लगाऊंगी, इसीलिए मैंने सिर्फ एक चम्मच डाला है ताकि इसमें जो एलोवेरा की प्रॉपर्टीज़ है वो भी आ जाए। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना और मैं इसको लगाऊंगी अपनी स्प्रे बोतल में भरकर। आप कैसे लगाओगे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। हेयर वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दें।